नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियोस आपको समय से मिलती रहे, उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहेगा। दोस्तों मैं आज एक टारगेट लेकर चल रहा हूं कि आप कम से कम मुझे 200 लाइक करके देंगे। उम्मीद है कि आपसे कि आप मुझे 200 लाइक पूरा करके देंगे ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता है अगर आप लोग लाइक करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास किसी भी तरह का कोई कॉल आ रहा है किसी वकील की तरफ से या किसी पुलिस की तरफ से, आपको कॉल कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि लोन को पे करो, जितना लोन है उसको पे करो, नहीं तो हम आपके ऊपर लीगल कार्रवाई करेंगे, 138 में केस करेंगे या 406 में करेंगे, 422 में करेंगे, मतलब किसी भी धारा को बोल के आपको डराया जा रहा है, आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई करने की धमकी दी जा रही है, आपके ऊपर दबाव डाला जा रहा है कि अगर आपने लोन को पे नहीं किया तो हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। क्या पुलिस के पास या वकील के पास या किसी और थर्ड पार्टी के पास, क्या उनके पास ऐसे लीगल राइट्स हैं कि वो अगर आप लोन पे नहीं करते हैं तो क्या वो आपके ऊपर कोई कार्रवाई कर सकते हैं, किसी भी तरह की कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, या आपके घर आ सकते हैं या कुछ भी आपके साथ गलत कर सकते हैं? तो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, अगर आप घर बैठे कुछ पैसा कमाना चाहते हैं, क्योंकि मैं कमा रहा हूं तो मैं चाहता हूं आपको भी मैं ये बात बताऊं। तो दोस्तों आपको जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां आपको GROWW ऐप का लिंक मिल जाएगा। GROWW ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहां पे आधार कार्ड, pan card और बैंक की पासबुक लगा के फुल डिटेल से वहां पे केवाईसी कीजिए। उसके बाद आपको मिल जाएंगे सौ रुपये, जो कि आप अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको मिनिमम सौ रुपये अगर इसमें हो जाते हैं तो आप ट्रांसफर कर सकते हैं। इसमें ऐसा कोई भी नहीं है टारगेट, कम से कम पाँच सौ या पाँच हज़ार या दस हज़ार जो है आपके कम से कम होने चाहिए, तभी आप विड्रॉ कर पाएंगे। फिर उसके बाद मुझे भी सौ रुपये मिल जाएंगे, क्योंकि आपने मेरे लिंक से डाउनलोड करके पूरी प्रोसेस को फॉलो करते हुए अकाउंट खोला है। ठीक है, जब आपका अकाउंट खुल जाएगा सौ रुपये भी मिल जाएंगे, मुझे भी सौ रुपये मिल जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, अकाउंट खुलने के बाद आपको एक लिंक मिल जाएगा, लिंक को शेयर करना है और उस लिंक से जितने लोग अकाउंट खोलते हैं, जैसा कि आपने खोला है, तो आपको पर रेफर यानी कि जितने लोग खोलते हैं पर व्यक्ति यानी पर रेफर सौ रुपये मिलेंगे। मान लीजिए अगर आपने सौ लोगों को लिंक भेजा, उसमें से बीस लोगों ने अगर अकाउंट खोल लिया तो आपको सौ रुपये के हिसाब से दो हज़ार रुपये आपके पक्के हो गए। ये घर बैठे आप जो है पैसा कमा सकते हैं। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि इसमें आप जो है अकाउंट खोलते तो सौ रुपये तुरंत मिल जाते हैं, क्योंकि जो अकाउंट खोलेगा उसको भी सौ रुपये मिलेंगे, तो वो जल्दी जल्दी अकाउंट खोलेगा, क्योंकि उसको भी लालच होगा सौ रुपये पाने का, तो वो भी इसमें अकाउंट जरूर खोलेगा। इसी तरह से आप अपस्टॉक में भी अकाउंट खोल सकते हैं, उसमें भी उसमें भी यही तरीका है, Aadhaar card, PAN card, bank की डिटेल लगानी है। ठीक है, इसमें आपको पर रेफर तीन सौ रुपये मिलेंगे। इस ग्रो में सौ मिलते हैं, इसमें तीन सौ मिलते हैं, इसमें पैसे ज़्यादा हैं। ठीक है, तो मैं तो यही कहूँगा कि आप सबसे पहले अपस्टॉक में ट्राई कीजिए, उसके बाद ग्रो में कीजिए। ठीक है, लेकिन ग्रो में सौ रुपये मिलते हैं खाता खोलने वाले को भी। ठीक है, आप जिसको रेफर करेंगे, जो खोलेगा अकाउंट उसको तो सौ रुपये मिलेंगे मिलेंगे। ठीक है, लेकिन ग्रो में क्या है, ग्रो में ऐसा नहीं है जो अकाउंट खोलेगा उसको सौ रुपये नहीं मिलेंगे, ना ही तीन सौ मिलेंगे, एक भी रुपये नहीं मिलेगा। बस आप रेफर करके रुपये कमा सकते हैं। जितने लोगों को रेफर कर लेंगे उसमें उतना आप तीन सौ के हिसाब से आप जितना भेजेंगे रुपए कमा सकते हैं। मान लीजिए अगर आपने सौ लोगों को रेफर किया अपस्टॉक का लिंक, सौ में से अगर दो लोगों ने कर लिया मान लीजिए दो लोगों ने कर लिया, तीन लोगों ने कर लिया, चार लोगों ने कर लिया, मैक्सिमम बीस लोगों ने कर लिया, तो इसमें आप जो है बीस के हिसाब से आप तीन सौ से गुणा कर लीजिए, यानी कि छः हज़ार रुपये आप कमा सकते हैं। ग्रो में आप कितने, केवल दो हज़ार रुपये कमा सकते हैं। इसमें आप ठीक दुगने कमा सकते हैं, यानी तिगुने रुपए कमा सकते हैं। इसमें आप छः हज़ार रुपये कमा सकते हैं। तो दोस्तों आज ही इस काम को करें, आपको दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अपस्टॉक के भी और ग्रो का भी आपको दोनों का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और भी लिंक दिए हुए हैं, आप उसको भी ट्राई करके देख लीजिएगा। मैंने जो भी लिंक दिए हैं उनसे आप किसी न किसी तरह से पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कैसा पैसा अर्न किया जाता है। अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, मेन मुद्दे पे। हमारा मेन टॉपिक ये है कि अगर आपने कोई लोन लिया है, चाहे वो लोन ऐप से हो, चाहे किसी बैंक से हो, चाहे किसी एनबीएफसी से हो, चाहे कहीं से भी आपने अगर लोन लिया है, तो क्या आपको कोई वकील या पुलिस वाला आपको कॉल करके धमकी दे सकता है लीगल कार्रवाई करने की, या आपको डरा सकता है, धमका सकता है, या आपके घर आ सकता है, या कोर्ट में मुकदमा कर सकता है? क्या क्या उनके राइट्स हैं या आपके क्या राइट्स हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आपने कोई लोन लिया है वो डिफ़ॉल्ट हो गया है, आपने उसका जो है EMI पे नहीं कर पाए हैं, चाहे किसी भी प्रकार का लोन हो, चाहे कोई CREDIT CARD हो, उसका बिल भी अगर पे आप पे नहीं कर पाए हैं, तो किसी भी पुलिस वाले के पास ये अधिकार नहीं है, ये लीगल राइट नहीं है कि वो आपको एक कॉल तक कर सके। घर तो आने की बहुत दूर की बात है, पुलिस का एक छोटा सा एक सिपाही होता है, सिपाही से लेके डीजीपी तक का लास्ट रैंक को जो होती है डीजीपी होती है, वो भी आपको किसी तरह की कॉल नहीं कर सकता, ना घर आ सकता है, ना मतलब उसके पास कोई भी राइट नहीं है। पुलिस का इसमें कोई इन्वॉल्वमेशन है ही नहीं, वो इन्वॉल्व हो ही नहीं सकती इस केस में, लोन वाले मुद्दे में हो ही नहीं सकती। वो सिर्फ तभी हो सकती है जब आपने कोई फर्जी डॉक्यूमेंट लगाए हैं, और जबकि कोई जब जब तक कोई शिकायत ना करे तब तक वो भी नहीं बोलेगी पुलिस, ठीक है। जब अगर आपने बाय चांस फर्जी डॉक्यूमेंट लगाए हैं तो पुलिस भी जब काम करेगी ना, जब कोई आपकी शिकायत करेगा तो आपको बिल्कुल घबराने की, डरने की जरूरत नहीं है। पुलिस इसमें आपका कोई भी किसी भी तरह का धमकी या लीगल कार्रवाई करने की अगर बोलती है, कुछ नहीं कर सकती वो। अब आती है बात वकील की। देखिए, वकील भी किसी भी तरह का यहाँ पे जो है आपको कॉल नहीं करेगा, ना ही आपको जो है प्रेशर करेगा, ना दबाव बनाएगा, ना कोई धमकी देगा कि आप लोन पे करो नहीं तो हम आपके केस करेंगे, ये करेंगे। वकील का काम है लीगल कार्रवाई करना। वो आपको लीगल नोटिस भेजेगा, लीगल तरीके से वो आपसे जो है अपना जो है उसका काम करने का जो तरीका है वो करेगा, लीगल तरीके से आपसे लड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली आपको कॉल करके धमकी दे या हम आपके ऊपर लीगल कार्रवाई करेंगे, आप लोन पे नहीं कर रहे हो, मैं इस कंपनी का वकील हूँ, ऐसे ऐसे बोल रहा हूँ, कुछ नहीं। वकील कभी कॉल नहीं करता, वकील आपको डायरेक्ट लीगल नोटिस भेजेगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करेगा, ठीक है। वकील हमेशा लीगल तरीके से बात करता है, लीगल नोटिस भेजेगा, जो एक कानूनी कार्रवाई का दायरा है उसमें रह के वो काम करेगा। पुलिस का तो रोल है ही नहीं, वकील का रोल है, लेकिन वकील अपने लीगल हिसाब से काम करेगा, ना मैसेज करेगा फ़ोन पे, ना कॉल करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं, लीगल नोटिस भेजेगा। तो यहाँ पे आपको इस केस में मैं बताना चाहता हूँ, लोन वाले मैटर में अगर लोन डिफॉल्ट हो गया है या CREDIT CARD का बिल नहीं पे किया तो इसमें पुलिस का कोई रोल नहीं है, वकील का रोल बाद में आता है। अगर कोई कंपनी कोर्ट में जाना चाहती है, वकील के माध्यम से आपको नोटिस भिजवाएगी, फिर वो बाद में कोर्ट में जाएगी। तो यहाँ पे आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर मैंने देखा है कि जो लोन ऐप्स वाले हैं वो क्या करते हैं, वो धमकी देते हैं आपको, जो है फेक नोटिस भेजते हैं कि हम लीगल कार्रवाई करेंगे, हम इस कोर्ट से बोल रहे हैं, इस थाने से बोल रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। वो चवन्नी छाप एजेंट होते हैं जो आपको डराते हैं, धमकाते हैं, जबकि पुलिस के पास कोई अधिकार नहीं है ऐसा कानूनी कार्रवाई का। पुलिस के पास यही काम ही रह गया है कि वो आपको वसूली करे, ठीक है। और ना ही वकील के पास काम रह गया कि वो आपको फ़ोन करे, कॉल करे। वकील भी कभी ऐसा नहीं करता, वो डायरेक्ट आपके एड्रेस पे लीगल नोटिस भेजेगा, आप जवाब नहीं देंगे, फिर आगे की जो फर्दर जो कोर्ट प्रोसीजर होगा वो किया जाएगा, जो कानूनी कार्रवाई होगी आगे की वो की जाएगी। तो यहाँ आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। लोन ऐप्स में ज़्यादातर देखा जाता है कि लोन ऐप्स वाले आपको ज़्यादा धमकी देते हैं कि हम कानूनी कार्रवाई करेंगे, अभी हम थाने में रिपोर्ट कर रहे हैं, एफआईआर दर्ज कर रहे हैं 420 में या 406 में, या कोई भी धारा ऐसी बताएंगे जो आपने कभी ज़िंदगी में सुनी होगी, बिल्कुल फेक है, बिल्कुल फ्रॉड है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैं आपको इससे वीडियो बना के दे चुका हूँ कि पुलिस इस पर कब कार्रवाई करती है, बस जब आप कोई फर्जी डॉक्यूमेंट लगाते हैं तब, और वो भी जब आपने डॉक्यूमेंट लगाए हो, जब कोई कंप्लेंट करेगा तब, जब कोई बैंक कंप्लेंट करे या कोई एनबीएफसी कंप्लेंट करे तभी तो तभी तो पुलिस कार्रवाई करेगी। पुलिस को थोड़ी ना पता है कि आपने लोन लिया है कि आपने कोई फर्जी डॉक्यूमेंट लगाए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, टेंशन की जरूरत नहीं है। और वकील भी जब काम करेगा, जब वकील को कोई हायर करेगा, जब कंपनी बोलेगी कि इस, इस बंदे पर जो है केस को दर्ज आप करें और जो है मुकदमा डालें कोर्ट में, ऐसा कुछ होगा तभी कुछ आगे की कार्रवाई होती है। तो यहाँ पर डरने की जरूरत नहीं है। और लोन ऐप्स में तो बिल्कुल डरे नहीं, कोई भी फ्रॉड लोन ऐप आपके साथ ऐसा कह रही है, बोल रही है कि हम लीगल कार्रवाई करेंगे, बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। ऐसा लीगल प्रोसेस होता है, उसी तरह से काम किया जाता है, पुलिस से डरने की जरूरत नहीं है अगर वो पुलिस की धमकी दे रहे हैं तो। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा कि कोई भी किसी तरह की कार्रवाई नहीं कर सकती है पुलिस, और ना ही वकील आपको कॉल करेगा ना मैसेज करेगा, वो आपको डायरेक्टली लीगल नोटिस भेजेगा। वकील का काम जितना है वही करेगा लीगल तरीके से, ठीक है। अगर कोई वकील ऐसा करता है, पहले तो करेगा नहीं, करता है तो आप उसकी शिकायत कर सकते हैं, चाहे वो पुलिस वाला हो, चाहे वकील हो या कोई भी थर्ड पार्टी हो। अगर कोई ऐसा करता है तो आप उसके ऊपर लीगल एक्शन ले सकते हैं, बस आपके पास प्रूफ होना चाहिए ठोस, ठीक है। तो दोस्तों अब मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा क्या आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपके साथ कि किसी ने जो है पुलिस बन के या वकील बन के कॉल किया है, तो मुझे बताएं। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियोस आपको समय से मिलती रहे। तो दोस्तों अब मैं चलता हूं, मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ, किसी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। वंदे मातरम, जय हिंद।